तो दोस्तों आज है 12 मार्च 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए digjam ltd का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। दोस्तों अगर आपका इस कंपनी में निवेश है या फिर आप इसमें फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों इस video में सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। वीडियो की शुरुआत में हम इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप बड़ी आसानी से ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट एक नज़र दिखा देता हूँ। तो दोस्तों रही बात इस कंपनी का फाउंडेड की, तो आप देख सकते हैं दो हज़ार पंद्रह में ये कंपनी शुरू हुआ है, फाउंडिंग हुआ है, ठीक है। इसका अगर हेडक्वार्टर देखेंगे तो वो भी इंडिया में है। इस वक्त इस कंपनी का 2021 में 530 परसेंट लोग एम्प्लॉयड है, काम करता है, ठीक है। इसका अगर ईयर ऑन ईयर क्वार्टर देखेंगे तो इस साल में इस कंपनी रेवेन्यू में आपको 500 परसेंट के आसपास कंपनी प्रॉफिट में है। वही बात अगर नेट इनकम देखा जाए दोस्तों 113 परसेंट का कंपनी को लॉस हुआ है इस साल में। नेट प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो 102 परसेंट का कंपनी को लॉस हुआ है। ऑपरेटिंग इनकम देखें दोस्तों तो 74 परसेंट के आसपास कंपनी को इस साल में प्रॉफिट हुआ है। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू देखेंगे तो दोस्तों 130 परसेंट के आसपास कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। तो इस कंपनी का जो क्वार्टर है थोड़ा सा गड़बड़ा गया है, लेकिन फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है। मैं आपको दिखा देता हूँ इस कंपनी का फंडामेंटल, तो लेके चलता हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। तो दोस्तों हम आ चुके हैं स्क्रीनर डॉट इन पे। मैं आपको शॉर्टकट में बता देता हूँ इस कंपनी का डिटेल्स। ये कंपनी टेक्सटाइल पे काम करता है, ठीक है। इसका टोटल मार्केट कैप 341 करोड़ का हो चुका है इस वक्त। करंट मार्केट कैप एक सौ सत्तर रुपये इसका करंट शेयर प्राइस भी हो चुका है। 365 कुछ दिन पहले बनाया था, हाई बनाया था। उसके बाद कंपनी दोस्तों अगर लोअर सर्किट देखेंगे तो लगभग सोलह सोलह रुपये के आसपास इस कंपनी का। रही बात प्राइस अर्निंग रेशियो की, तो मैं आपको प्राइस अर्निंग रेशियो बता दूंगा वीडियो के अंत में, तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि वैल्यूएशन महंगा है कि सस्ता है। कंपनी का अगर बुक वैल्यू देखें तो दोस्तों यहाँ पे बीस रुपये इक्कीस रुपये के आसपास कंपनी का बुक वैल्यू है इस वक्त। सॉरी थोड़ा सा सॉरी दोस्तों थोड़ा सा टेक्निकल इशू हो गया था, चलिए आगे बढ़ते हैं। कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड इस वक्त इस कंपनी का नेगेटिव पे चल रहा है तेरह परसेंट के आसपास, ठीक है। थर्टी सेवन से ज़्यादा इस कंपनी में रिटर्न ऑन इक्विटी पे नेगेटिव चल रहा है। आपको ध्यान रखना है इस कंपनी पे निवेश करने से पहले। कंपनी का फेस वैल्यू दस रुपये का इस, इस वक्त। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हम देख लेते हैं कंपनी पे निवेश करने से पहले जो जो चीज़ें हमें ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो प्रोमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स 90 परसेंट अपनी होल्डिंग्स बढ़ा लिया है, ठीक है। इस क्वार्टर में जो अपडेट हुआ है उसके बाद तो 90 परसेंट अगर होल्डिंग बढ़ा लिया है तो इसका शेयर एकदम रॉकेट बनने वाला है, बड़ी एकदम भयंकर तेज़ी से ऊपर जाने वाला है। हो सकता है आपको इस वक्त ये शेयर मिले भी नहीं।
ठीक है। तो रही बात नेगेटिव पॉइंट्स की, थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट्स पे बात कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं stock is trading at eight point nineteen times its book value. Book value का नंबर्स बढ़ चुका है, आपको ध्यान रखना है। और इसका अगर बीते पाँच सालों का कामकाज देखेंगे तो इस कंपनी का सेल्स ग्रोथ जो है बयालीस परसेंट से भी ज़्यादा घट चुका है। तो अगर कंपनी का सेल्स ग्रोथ में प्रॉफिट नहीं रहेगा, ग्रोथ नहीं रहेगा सेल्स में, तो प्रॉफिट कहाँ से होगा। प्रोमोटर्स हालांकि अपनी होल्डिंग्स बढ़ा लिया है, तो आने वाले दिनों में प्रोमोटर्स काम करेंगे और उम्मीद करते हैं कि इस कंपनी में भी अच्छे दिन आने वाला है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों इक्विटी पे, तो बीते तीन सालों में 65 परसेंट के आसपास इक्विटी पे नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। तो एक नज़र हम कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न पे नज़र डालते हैं। तो दोस्तों मैं आपको लेके आ चुका हूँ कंपनी के शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे। मुझे इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही ज़्यादा एकदम मस्त सही लगा, एकदम धमाकेदार, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नब्बे परसेंट के आसपास, नाइन्टी परसेंट पूरा का पूरा नब्बे परसेंट इस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग है। यहाँ पे अगर डोमेस्टिक इन्वेस्टर देखा जाए तो यहाँ पे डेढ़ परसेंट के आसपास डोमेस्टिक इन्वेस्टर है। सबसे अच्छी बात है इस कंपनी में गवर्नमेंट का भी स्टेक है, ठीक है, ये सबसे अच्छी बात है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वार्टर पहले यहाँ पे 83 परसेंट पब्लिक का होल्डिंग था और यहाँ पे आप देख सकते हो इस वक्त ओनली 8 परसेंट पब्लिक का होल्डिंग हो चुका है। तो सारे के सारे जो होल्डिंग्स है प्रोमोटर्स ने उठा लिया है। लगभग अभी इस कंपनी का शेयर में अच्छे दिन आने वाला है, शेयर का प्राइस बहुत तेज़ी से ऊपर जाने वाला है। तो चलिए अभी हम इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको लेके आ चुका हूँ कंपनी के चार्ट पैटर्न पे। अगर आप फ्राइडे के दिन देखेंगे तो ये कंपनी आपको पाँच परसेंट का अपर सर्किट दे दिया है। अगर वीकली चार्ट पैटर्न देखा जाए तो यहाँ पे इस कंपनी ने इस हफ्ते में, सॉरी थोड़ा सा टेक्निकल इशू हो गया था, इस हफ्ते में इस कंपनी को एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला है और लगातार फाइव परसेंट का अपर सर्किट अपना चार्ट पैटर्न बनाना शुरू कर चुका है। एक हफ्ते के अंदर इसने अठारह परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। मंथली चार्ट पैटर्न के मुताबिक ये शेयर प्राइस थोड़ा सा नीचे आ चुका था। आप देख सकते हैं एक महीना पहले वन एटी थ्री रुपीज़ के आसपास था, उसके बाद गिरा ये शेयर वन डेढ़ सौ रुपये के आसपास आ चुका था, ठीक है। डेढ़ सौ का शेयर पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल चुका है, अब ये अपर सर्किट की ओर चलना शुरू हो चुका है। यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न दस परसेंट के आसपास एक महीने में। मैक्स सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे एट एटी सेवन, छः महीने का अंदर इतना शानदार रिटर्न दे चुका है। सत्रह रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस था अक्टूबर 2018 को, ठीक है, सॉरी अठारह अक्टूबर 2021 को, सॉरी अठारह अक्टूबर 2021 के बाद ये शेयर प्राइस देख सकते हो सत्रह रुपये का शेयर प्राइस यहाँ पे लगभग साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास जा चुका था। उसके बाद कुछ कारण से इसका शेयर प्राइस नीचे आ, आ गया है और साढ़े तीन सौ का शेयर अभी आपको मिल रहा है कितना, डेढ़ सौ के आसपास, ठीक है। बहुत ही शानदार रिटर्न। मैक्स टू मैक्स अगर चार्ट पैटर्न देखें दोस्तों सेवन फिफ्टीन परसेंट मतलब साढ़े सात सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। बीस रुपया लिस्टिंग हुआ था जब ये शेयर, एक्चुअली ये नया लिस्टिंग हुआ है 2021 में ही अक्टूबर को लिस्टिंग हुआ है। बीस रुपये से बीस रुपये का शेयर यहाँ पे साढ़े तीन सौ के आसपास जा चुका था, उसके बाद नीचे आया। अभी दोस्तों ये इसका शेयर प्राइस बहुत तेज़ी से ऊपर जाने वाला है बिकॉज यहाँ पे प्रोमोटर्स ने सारा होल्डिंग्स उठा लिया है, तो आने वाले दिनों में हो सकता है आपको इस कंपनी में होल्डिंग्स ना मिले, ठीक है।
सॉरी, कंपनी का फंडामेंटल भी ठीक ठाक है। तो दोस्तों वीडियो यहीं वाइंड अप करते हैं। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और किसी भी कंपनी पे निवेश करने से पहले आप अपने financial advisor से सलाह मशवरा ज़रूर कीजिए। हम आपको एजुकेशन पर्पज़ बता रहे थे, ठीक है, जानकारी दे रहे थे। ये कोई बाय और सेल का रिकमेंड बिल्कुल नहीं है। आप निवेश कीजिए अपने मन से, अपनी तरफ से, अपनी कंपनी को फंडामेंटल को समझिए, उसके बाद ही निवेश कीजिए अपने financial advisor से सलाह मशवरा लेने के बाद। तो दोस्तों हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।